हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के मार्केट analysis के ऊपर, यानी कि कल के मार्केट सेशन के लिए मैंने जो जो स्टॉक्स फाइंड करके रखे हैं वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, उसकी इन डिटेल में analysis आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और साथ में ही निफ्टी और बैंक निफ्टी के व्यूज भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis देख लेते हैं, क्योंकि दोनों भी अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुके हैं और कल अगर हमें वो लेवल्स का ब्रेकआउट दिखता है देन श्योरली मार्केट में एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम हमें कल देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये बैंक निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट है। मैं फिर से आपको सारी analysis रिपीट करना चाहता हूँ कि जो भी हमने प्रीवियस वीडियोज में analysis आपके साथ में शेयर की थी वो फिर से आपको बताना चाहता हूँ। अगर हम यहाँ पर से 4 आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने यहाँ पर बैंक निफ्टी में दो स्ट्रक्चर्स यहाँ पर से बताए थे, आपके साथ में शेयर किए थे। बैंक निफ्टी दो तरीके के स्ट्रक्चर्स फॉर्म कर रहा है, एक है बियरिश स्ट्रक्चर और एक है बुलिश स्ट्रक्चर। और अभी जिस स्ट्रक्चर को बैंक निफ्टी फॉलो कर रही है वो मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है कि बुलिश स्ट्रक्चर को यहाँ पर से फॉलो कर रही है। क्यों कर रही है पूरा आपको यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर से बियरिश स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। तो सिंपल सा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी में यहाँ से आते एक बहुत ही अच्छा सा फॉल आया, उसके बाद में बैंक निफ्टी ने यहाँ पर एक पुल बैक लिया। पुल बैक एक्यूरेटली 0.6 मिनट, ये हमारा 0.6 मिनट का लेवल है। अगर हम इस वाले टॉप से बॉटम तक अगर फिबोनाची को लगाएंगे तो ये लेवल 0.6 मिनट का है। यहाँ पर जाने के बाद में प्राइस ने यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बनाया। आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा डबल टॉप पैटर्न बनाया और 35,450 ये इसका नेक लाइन था। और जब भी डबल टॉप पैटर्न बनता है, जब भी हमें यहाँ पर से शॉर्ट के ट्रेड्स लेने होते हैं, तब इंपॉर्टेंट होता है कि कैंडल ने नेकलाइन के नीचे क्लोजिंग देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सिंपल सा देख सकते हो कि 4 आवर के एक भी कैंडल ने यहाँ पर क्लोजिंग नहीं दी, यहाँ पर से डाउन साइड में वीक है, इसका मतलब यहाँ पर बाइंग प्रेशर ज्यादा है। वो अदरवाइज हमारा प्लान था कि यहाँ पर से हम शॉर्ट के ट्रेड्स लेंगे, ये बियरिश स्ट्रक्चर बन रहा था। अभी सेकेंड स्ट्रक्चर था बुलिश स्ट्रक्चर। ये फर्स्ट जो स्ट्रक्चर था बियरिश स्ट्रक्चर, ये यहाँ पर से फेल हो रहा है ऐसे लग रहा है, अभी तक 100% फेल नहीं हुआ है। पर यहाँ पर से बुलिश स्ट्रक्चर कौन सा है, सिंपल सा आप देखोगे तो हमने यहाँ पर क्लियरली बोला था, एक वीडियो में मैंने बोला था कि 35,450 का लेवल, मतलब बहुत सारे वीडियो में बोल रखा है कि 35,450 का लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। ये ईयरली पीओसी है, मतलब प्रीवियस ईयर में इस लेवल पे सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड किया है प्राइस ने, ठीक है ना। तो इसी वजह से ये सबसे ज्यादा ट्रेडेड प्राइस है, इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। ये मैं हर एक वीडियो में आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। और इस लेवल के हिसाब से हमने एक स्ट्रक्चर डिफाइन किया था, बुलिश स्ट्रक्चर, जो कि है यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा इंपल्स मूव आया, उसके बाद में प्राइस ने इसको ब्रेक कर दिया, इस वाले लेवल को। आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसका ब्रेकआउट हो गया। उसके बाद में प्राइस ने यहाँ पर रीटेस्ट करने को आ रहा है और यहाँ पर से हमें बुलिश मूवमेंट बैंक निफ्टी में देख सकता है। सबसे पहले हमने बियरिश स्ट्रक्चर डिफाइन किया, जो कि हमें यहाँ पर लग रहा है कि फेल्योर हो सकता है और ये यहाँ पर बुलिश स्ट्रक्चर बन रहा है। और थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर से अभी इस स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे, थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट में चलेंगे तो आज भी उसी तरीके की मार्केट एक्टिविटी हमें यहाँ पर दिखी। ये जो ऑरेंज कलर का लेवल है, ये हमारा 35,450 का लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो फेक ब्रेकडाउन हुआ था, यहाँ पर बहुत ही अच्छा सा इंपल्स हुआ और मैंने कल यहाँ पर बोला भी था कि प्राइस यहाँ पर रिटेस्ट करने को आ सकती है एग्जैक्टली इसी लेवल से, मतलब थोड़ा सा ऊपर से यहाँ पर से बाइंग प्रेशर बहुत ही ज्यादा है, यहाँ पर से आप वीक दिख सकते हो और यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छी बुलिश रैली हमें बैंक निफ्टी में दिखी, ठीक है ना। तो इसी वजह से ये एक लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है। और मैंने यहाँ पर आपको क्लियरली बोला था कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्या होंगे, तो उसके लिए मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल आपको बोला था यहाँ पर लेना है और ये जो डाउन स्विंग यहाँ पर लगा है एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा देना। और मैंने बोला था कि 0.5 का रेशो हमें यहाँ पर मार्क करके रखना है और ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला। आप क्लियरली देख सकते हो कि प्राइस ने आज रेजिस्टेंस कहाँ पर लिया, एग्जैक्टली इसी लेवल पर लिया। और यहाँ पर ओवरऑल पैटर्न कौन सा बन रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक कप एंड हैंडल पैटर्न बन रहा है। ये एक रिवर्सल पैटर्न है और जो हमने बुलिश स्ट्रक्चर यहाँ पर डिफाइन किया था, और मैं बोल रहा हूँ कि प्राइस थोड़ा सा यहाँ पर से बुलिश स्ट्रक्चर को फॉलो कर सकती है। इसे किस बेसिस पे बोल रहा हूँ, तो इस बेसिस पे आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने बुलिश स्ट्रक्चर डिफाइन किया था, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा इंपल्स आया, उसके बाद में प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट को आ रहा है, रीटेस्ट पे यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा रिवर्सल पैटर्न बना रहा है जो कि है कप एंड हैंडल पैटर्न। और उसके बाद में अगर यहाँ पर से हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है देन श्योरली हम यहाँ पर से बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्या होंगे, हमारा 0.618 का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है। और उसके बाद में ये जो पिंक कलर की ट्रेंड लाइन है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये वाली जो पिंक कलर की ट्रेंड लाइन है ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है। अगर 0.618 यहाँ पर से ब्रेक कर देता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 0.786 और हमारा पिंक कलर का ट्रेंड लाइन ये दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं और यहाँ पर आके प्राइस रेजिस्टेंस ले सकता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस मेरे लिए होने वाले हैं। और अगर प्राइस यहाँ पर रेंज में ओपन होता है, नीचे आता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है 35,450। अगर वो ब्रेक होता है देन ये वाला जो लो लगा था इसको हम आप यहाँ पर इस तरीके से मार्क करके रख सकते हैं, ये सेकेंड सपोर्ट यहाँ पर से होने वाला है। पूरा डिटेल analysis आपको बैंक निफ्टी का यहाँ पर बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर से निफ्टी के बारे में चलते हैं, यहाँ पर निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं। निफ्टी में भी हमने यहाँ पर डिस्कस क्या किया हुआ था, अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे, हमने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ था कि प्राइस यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा फॉल किया, उसके बाद में यहाँ पर ये पुल बैक ले रहा है और पुल बैक एक्यूरेटली 0.6 मिनट पे ले रहा है। और यहाँ पर से बुलिश स्ट्रक्चर कौन सा था आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि 0.6 मिनट पे जाने के बाद में प्राइस ने यहाँ पर रिजेक्शन लिया और ये यहाँ पर रेंज बाउंड हो चुका है। थोड़ा सा अगर वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस यहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है। और हमने बुलिश स्ट्रक्चर के बारे में बात करी थी कि प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट देगा, देन यहाँ पर से बुलिश स्ट्रक्चर फॉलो करेगा। प्राइस यहाँ पर से बहुत ही अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है निफ्टी में। और उसके बाद में हमने बियर स्ट्रक्चर बोला था, यहाँ पर से एक फॉल आया, उसके बाद में एक पुल बैक आया और पुल बैक के बाद में प्राइस ने यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन बनाया और यहाँ पर से प्राइस फिर से फॉल करेगा। और 0.618 एक इंपॉर्टेंट लेवल होता है अगर प्राइस को यहाँ पर से टर्न करना है डाउन साइड में, ठीक है ना। तो आप सिंपल सा देख सकते हो कि अभी तो प्राइस ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दे दी है और जिस तरीके से मार्केट ने यहाँ पर क्लोजिंग दी है, मुझे लगता है कि मार्केट कल यहाँ पर गैप अप ओपनिंग कर सकता है। अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग करेगा, अगर बहुत बड़ा गैप अप होगा तो इस वाले लेवल को हम एज ए रेफरेंस ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये जो लेवल है हमारे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर जस्ट यहाँ पर ओपन करेगा, कोई बुलिश कैंडल बना देगा इस लेवल के ऊपर, देन श्योरली हम यहाँ पर से फर्स्ट कैंडल पे बहुत ही अच्छी लॉन्ग के ट्रेड ले सकते हैं। और अगर बहुत बड़ा छोटा सा गैप अप होगा तो पुल बैक का इंतजार करना है इस वाले लेवल पर, यहाँ पर से पुल बैक देखकर एक बहुत ही अच्छी लॉन्ग की एंट्री ली जा सकती है। और अगर प्राइस बहुत ही ज्यादा ओपन करता है तो ये लेवल को आप एज ए रेफरेंस ले सकते हैं। और अगर इसके ऊपर ओपन करता है देन हमें फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना है, ठीक है ना। और यहाँ पर से टॉप से लेके बॉटम तक लगाना है। और ये जो 1.272 का रेशियो है ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, ठीक है। और आज भी अगर आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमने डिस्कस किया हुआ था कि आज हमें ट्रेड नहीं करना है निफ्टी में, क्योंकि इस जोन में यहाँ पर प्राइस जो है वो वोलेटिलिटी प्रोड्यूस कर रही है और आज भी यहाँ पर वोलेटिलिटी प्रोड्यूस करेगी ऐसा मैंने बोला था। फिर भी मैंने आपको एक ट्रेड दिया होता। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा inverse head and shoulder pattern बन रहा था और मैंने बोला था कि अगर प्राइस यहाँ पर आएगी, अगर गैप अप ओपन होगी यहाँ पर आएगी, देन यहाँ से इस वाले लेवल तक 0.6 मिनट तक बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड हम ले सकते हैं। और वो ट्रेड भी यहाँ पर बना और यहाँ पर वोलेटिलिटी भी जिस तरीके से हमने डिस्कस किया था प्राइस ने उसी तरीके से बिहेव किया, ठीक है। तो ये मेरे लिए यहाँ पर निफ्टी का ट्रेड प्लान होने वाला है। और सिंपल सा अगर गैप डाउन खुल जाता है और ये वाली जो ट्रेंड लाइन, फिर से ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है, अगर ये ब्रेक डाउन कर देती है प्राइस यहाँ पर से, देन हम यहाँ पर से शॉर्ट के लिए सोच सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर से कुछ इस तरीके का मेरा ट्रेड प्लान होने वाला है निफ्टी और बैंक निफ्टी में। अभी थोड़ा सा यहाँ पर से स्टॉक्स के ऊपर चलते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है यहाँ पर टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर अपने इंपॉर्टेंट लेवल पे पहुंच चुका है। आप क्लियरली ये हॉरिजॉन्टल लेवल देख सकते हो, ये प्रीवियसली यहाँ पर बहुत ही अच्छे सपोर्ट का काम कर रही थी, देन प्राइस ने इसको ब्रेक डाउन किया, फिर से यहाँ पर से ब्रेकआउट किया और प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट के लिए आ रहा है। रीटेस्ट से प्राइस यहाँ पर से ऊपर बढ़ सकता है। कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर इस स्टॉक में बन रहा है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो जब प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट को आ रहा है इस वाले लेवल के, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न बना रहा है। मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्राइस डबल बॉटम पैटर्न बना रहा है। प्राइस ने यहाँ पर ये डाउन ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर दिया और अभी जो ये अपना नेकलाइन है इसका अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट कर देता है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से बहुत ही अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ली जा सकती है।
अभी नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है सिप्ला। सिप्ला में भी सिमिलर analysis है। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो ये बहुत बड़ा कंसोलिडेशन सिप्ला में हुआ था, जिसका फिलहाल यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट के बाद में प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट के लिए आ रहा है और यहाँ पर भी एक रिवर्सल पैटर्न बन रहा है। यहाँ पर से भी प्राइस फिर से ऊपर बढ़ सकता है। किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं? अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट के लिए आ रहा था तब प्राइस यहाँ पर ट्रिपल बॉटम पैटर्न बना रहा है और अभी प्राइस नेकलाइन पर है। अगर प्राइस इस लेवल का ब्रेकआउट कर देती है, कोई भी पुल बैक देखने को हमें मिलता है, देन श्योरली हम यहाँ पर से बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। अभी यहाँ पर से नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है रिलायंस। रिलायंस में थोड़ी सी ट्रिकी analysis बन रही है, मैं आपको यहाँ पर से analysis समझा देता हूँ और थोड़ा सा रिस्की ट्रेड भी बनेगा। और रिलायंस का ट्रेड हमें कब लेना है? अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी में बियरिशनेस होगा तभी हमें रिलायंस का ट्रेड लेना है, क्योंकि ये थोड़ा सा शॉर्ट साइड का ट्रेड है। अभी आपको यहाँ पर से बता देता हूँ कि मुझे लग रहा है कि निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों भी मुझे बुलिश लग रहे हैं, फिर भी मैं रिलायंस में बियरिश ट्रेड क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये हायर प्रोबेबिलिटी साइड में ट्रेड जाता है। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे रिलायंस पहुंच चुका है और ट्रेड भी हमें तब लेना है अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी में वीकनेस होगी। ऐसे नहीं होना चाहिए कि बहुत स्ट्रांग है निफ्टी और बैंक निफ्टी और हम रिलायंस में शॉर्ट का ट्रेड लेना है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेना है और ये जो स्विंग यहाँ पर लगा है एकदम टॉप से लेके यहाँ पर बॉटम तक खींचना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो अभी कहाँ पर पहुंच चुकी है, एग्जैक्टली 0.786 यहाँ पर पहुंच चुकी है, ठीक है। और उसके बाद में हमें फिबोनाची एक्सटेंशन टूल लेना है। अभी ये जो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ इसे फिबोनाची क्लस्टर कहते हैं और फिबोनाची क्लस्टर के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखा है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट के ऊपर ऑलरेडी एक सीरीज बना के रखी है, अगर आपने वो नहीं देखी होगी तो देख लीजिएगा। ये वीडियो देखने के बाद में यहाँ पर आई बटन पे मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो हमें फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना है और प्रीवियस जो डाउन स्विंग था यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक खींचना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस जो है वो यहाँ पर 1.618 पर पहुंच चुकी है, मतलब 0.786 और 1.618 ये दो रेशोज यहाँ पर कोइंसाइड कर रहे हैं। और अगर ये जोन थोड़ा सा मैं यहाँ पर मार्क कर दूं, आपके लिए यहाँ पर ये जोन मार्क कर देता हूँ और प्राइस यहाँ पर इस वाले जोन पर किस तरीके से रिएक्ट कर रही है अगर हम यहाँ पर से देखेंगे, अगर 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि kind of double top pattern यहाँ पर बना रही है या फिर राइजिंग वेज पैटर्न यहाँ पर बना रही है और यहाँ पर क्लोजिंग दी है। अगर ये राइजिंग वेज डाउन साइड में ब्रेक डाउन करती है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग का ट्रेड लिया जा सकता है, बट बहुत ही रिस्की ट्रेड है। पर ये हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड है, सिर्फ तब लेना है जब निफ्टी और बैंक निफ्टी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये है मेरे स्टॉक्स के analysis और निफ्टी बैंक निफ्टी के analysis. होप है आपको analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.